कर्भावस्था एक महत्वपूर्ण समय होता है जिसमें माता और शिशु दोनों की सेहत का ध्यान रखना अत्यावश्यक होता है कर्भावस्था के दौरान विभिन प्रकार के परीक्षण किये जाते हैं ताकि शिशु के विकास और संभावित जोखिमों का पता लगाया जा सके इन्ही परीक्षणों में से एक है डबल मार्कर टेस्ट जो पहले तिमाही में किया जाता है डबल मार्कर टेस्ट क्या है? डबल मार्कर टेस्ट एक रक्त परिक्षण है जो गर्भ बती महिला के खून में दो विशेश प्रोटीन, फ्री बीटा एचसीजी और प्रेगनसी असोसियेटिट प्लस्मा प्रोटीन ए किस तरको मापता है? ये परिक्षण मुख्य रूप से गर्भ में पल रहे शिशु में क्रोमोसोमल असामान्यताओं जैसे डाउन सिंड्रोम, ट्राइसॉमी 21 और एडवर्ड सिंड्रोम का पता लगाने के लिए किया जाता है। टेस्ट कप और कैसे किया जाता है? डबल मार्कर टेस्ट आम तौर पर गर्भवस्था के 10 से 14 सप्त प्लेसिंटा द्वारा निर्मित होता है। इसका स्तर अगर सामान्यसे कम है, तो ये क्रोमोसोमल असामान्यताओं का संकेत हो सकता है। डबल मार्कर टेस्ट के परिणाम गर्भवती महिला के खून में फ्री बीटा हसीजी और पीए पीपीए के स्तर के आधार पर तै किये जाते हैं ये परिणाम शिशु में संभावित जोखिम का संकेत देते हैं लेकिन निश्चित निदान नहीं करते हैं अगर परिणाम असामान्यताओं का पता लगाने में मदद करता है ये परिणाम विशेश रूप से उन महिलाओं के लिए महत्व पूर्ण है जिनकी उम्र 35 वर्ष से अधिक है जिनके परिवार में क्रोमोसोमल विकार का इतिहास है जिन्होंने पिछले गर्भ में क्रोमोसोमल असामान्यताओं का सामना किया हो अगर डबल मारकर टेस्ट के परिणाम असामान्य आते हैं तो यह घबराने का कारण नहीं है यह केवल संभावित जोखिम का संकेत देता है निशकर्ष डबल माकर टेस्ट एक महत्वपूर्ण परीक्षण है जो प्रारंबिक गर्भावस्था में संभावित अनुवन्शिक विकारों का पता लगाने में मदद करता है ये गर्भवती महिला और उनके डॉक्टर को उचित निर्णाय लेने में सहायक होता है ये परीक्षण गैर आक्रामक होता है और इसमें किसी प्रकार का खतरा नहीं होता अगर आपके मन में इस परीक्षण से संबंधित कोई सवाल या शंका है तो अपने डॉक्टर से परामर्श करें स्वस्थ और सुरक्षित गर्भावस्था के लिए यह महत्वपूर्ण कदम है ध्यान रखने योग्य बाते नियमित चिकित्सा जांच और परीक्षण गर्भवस्था के दौरान किसी भी प्रकार की असामान्यता का समय पर पता लगाने में मदद करते हैं स्वस्थ जीवन शैली, संतुलित आहार, नियमित व्यायाम और तनाव मुक्त जीवन शैली अपनाना गर्भवस्था के दौरान महत्वपूर्ण होता है किसी भी प्रकार की चिंता या समस्या होने पर तुरंद अपने डॉक्टर से संपर्ख करें इस जानकारी का उद्देश आपको डबल मारकर टेस्ट के बारे में समझाना है किसी भी चिकित्सा निर्णाई लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श अवश्य करें स्वस्थ और सुरक्षित गर्भवस्था के लिए यह एक महत्वपूर्ण कदम है